नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ओलंपिक में शामिल महिला हॉकी टीम की झारखंड की दो खिलाड़ियों को मिलेंगे 50-50 लाख रुपए। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम को भले ही कांस्य पदक भी नहीं मिल सका, लेकिन सभी बहनों ने कांस्य पदक के मैच में पिछले ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता ग्रेट ब्रिटेन की टीम को जिस प्रकार टक्कर दी वह काबिल तारीफ है। मैं पूरे भारतीय महिला हॉकी टीम को सलाम करता हूं। झारखंड की बेटियों और मेरी बहनों ने भारतीय महिला टीम के प्रदर्शन में अद्भुत योगदान दिया। उन्हें राज्य सरकार की ओर से 50-50 लाख रुपए दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार ने ओलंपिक शुरू होने से पहले ही घोषणा कर दी थी कि राज्य के खिलाड़ियों के स्वर्ण जीतने पर दो करोड़, रजत जीतने पर एक करोड़ और कांस्य जीतने पर पचास लाख रुपए दिए जाएंगे। झारखंड के छह लाख उपभोक्ताओं की कटेगी बिजली। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने जुलाई में तीन सौ अठारह करोड़ रुपए राजस्व वसूली की है। हालांकि निगम का लक्ष्य चार सौ करोड़ रुपए वसूली करने का है। निगम के निदेशालय के के वर्मा ने कहा कि सभी एरिया बोर्ड को लक्ष्य के अनुरूप बिल वसूली करने का निर्देश दिया है। उन्होंने बताया कि करीब छह लाख उपभोक्ताओं ने एक साल से बिजली बिल नहीं दिया है। इन उपभोक्ताओं की बिजली काटने का निर्देश दे दिया गया है। जो उपभोक्ता बिल जमा नहीं करेंगे उनकी बिजली काटने का स्पष्ट निर्देश एरिया बोर्ड के अधिकारियों को दिया गया है। झारखंड के आठ हजार किसानों को सब्सिडी पर मिलेगा सोलर पंप। राज्य सरकार की एजेंसी जेरेडा इस वर्ष सितंबर तक उनासी सौ चालीस किसानों को सोलर मोटर पंप सब्सिडी पर देगी। बताया गया कि इसमें जेरेडा द्वारा छियासठ प्रतिशत और केंद्र सरकार द्वारा तीस प्रतिशत सब्सिडी दी जाएगी। लाभुक को केवल चार प्रतिशत राशि का भुगतान करना है। इसमें दो एचपी का मोटर लेने पर तीन हज़ार, वहीं तीन एचपी के मोटर पर पाँच हज़ार और पाँच एचपी के मोटर पर सात हज़ार रुपये किसानों को देना होगा। झारखंड प्रोजेक्ट भवन की सुरक्षा व्यवस्था का ऑडिट शुरू। प्रोजेक्ट भवन की सुरक्षा व्यवस्था का ऑडिट शुरू हो गया है। इसके लिए डीआईजी स्पेशल ब्रांच अनूप बिरथरे के नेतृत्व में एक कमेटी बनाई गई है। टीम की रिपोर्ट के बाद प्रोजेक्ट भवन की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाई जा सकती है। बता दें, स्पेशल ब्रांच के डीआईजी के नेतृत्व में टीम गठित होने की पुष्टि सीनियर पुलिस अधिकारियों ने की है। जानकारी के अनुसार प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री कार्यालय के अलावा सचिवालय कार्यालय भी है। इस कारण सुरक्षा के दृष्टिकोण से प्रोजेक्ट भवन अति महत्वपूर्ण जगह है।
बिजली कर्मचारियों को कोरोना योद्धा का दर्जा देने की मांग। झारखंड ऊर्जा विकास श्रमिक संघ की ओर से शुक्रवार को अपनी मांगों को लेकर अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में विद्युत विभाग के अधीक्षण अभियंता सुनील कुमार का घेराव किया गया। कर्मचारियों के अधिकार के लिए आवाज़ उठाई गई। इस अवसर पर झारखंड ऊर्जा विकास समिति संघ के केंद्रीय अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि झारखंड ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड द्वारा वर्ष 2017 में मानव दिवस की प्रथा समाप्त कर आउटसोर्स एजेंसी की शुरुआत की गई है। तब से लेकर 2021 तक लगभग राज्य के सभी एरिया बोर्ड व ट्रांसमिशन जोन में कर्मचारियों के हालात बद से बदतर हो। झारखंड के शिक्षा विभाग के टैब में रघुवर दास मुख्यमंत्री। झारखंड में मुख्यमंत्री के रूप में भले ही हेमंत सोरेन के शपथ लिए डेढ़ वर्ष से अधिक हो गए हो, लेकिन शिक्षा विभाग के टैब में आज भी झारखंड के मुख्यमंत्री रघुवर दास ही हैं। बता दें, शिक्षक अभी भी पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास का चेहरे देखकर व उनका संदेश सुनकर हाजिरी बना रहे हैं। इस टैब में पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास मुख्यमंत्री के रूप में शिक्षकों को डिजिटल इंडिया और मेक इन इंडिया का संदेश देते नजर आते हैं, वह भी तब जब संदेश प्रसारित करने वाला संसाधन सरकारी हो। बता दें, यह मामला स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से जुड़ा है, जहां विभाग द्वारा सरकारी विद्यालयों में दिए गए टैबलेट में अभी भी मुख्यमंत्री के रूप में रघुवर दास संदेश प्रसारित हो रहा है। जैक बोर्ड के परीक्षा परिणाम को लेकर नहीं थम रहा विवाद। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से जारी परीक्षा परिणाम में गड़बड़ी की शिकायतों को लेकर छात्र छात्राओं का आंदोलन बढ़ता जा रहा है। बता दें, रांची सहित राज्य के सभी जिलों में प्रदर्शन हो रहे हैं। All India student association AISA ने परिणाम में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए राज्यव्यापी प्रदर्शन का आह्वान किया है। इसके तहत छात्र छात्राओं का समूह राजभवन के सामने धरना प्रदर्शन कर रहा है। पारा शिक्षकों के स्थायीकरण को लेकर मंत्री ने बुलाई बैठक। पारा शिक्षकों के समायोजन, वेतनमान तथा कल्याण कोष सहित कई अन्य मांगों पर शनिवार को सहमति बन सकती है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे लेकर शनिवार को बैठक बुलाई है। इस बैठक में एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा तथा झारखंड प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघर्ष के तीन तीन प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। शिक्षा मंत्री के स्वस्थ होने के बाद उनकी यह पहली बैठक है। कोरोना से बचाव को लेकर इस बैठक में भाग लेने वाले पारा शिक्षकों के लिए दोनों डोज का टीका अनिवार्य कर दिया गया है। महंगाई के खिलाफ एक दिवसीय धरना। झारखंड प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल ने केंद्र सरकार की नीतियों और महंगाई के विरोध में शुक्रवार को रांची के मोराबादी स्थित बापू वाटिका में एक दिवसीय धरना दिया। रायत के झारखंड के प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में भारत सरकार के पूर्व मंत्री सह रायत झारखंड के प्रभारी जयप्रकाश नारायण यादव मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद थे।
झारखंड में बत्तीस नए केस मिले हैं, जो रांची से सात, पूर्वी सिंहभूम से पाँच, हजारीबाग से दो, धनबाद से छः, पश्चिमी सिंहभूम से एक, कोडरमा से चार, देवघर से दो, लातेहार से दो, खूंटी से दो, जामताड़ा से एक मिले हैं। झारखंड में अट्ठाईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ छब्बीस है। भारत में अड़तीस हज़ार छः सौ छियानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख छः हज़ार तीन सौ चौदह है। पलामू एसीबी ने जिला कल्याण पदाधिकारी को बीस हजार रुपया रिश्वत लेते दबोचा। झारखंड के पलामू जिले में एसीबी ने जिला कल्याण पदाधिकारी सुभाष कुमार व लिपिक मनोज कुमार को रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। बता दें दोनों पर योजना पारित करने के नाम पर बीस हजार रुपये बतौर रिश्वत लेने का आरोप है। बता दें कि यह गिरफ्तारी शुक्रवार को जिला कल्याण पदाधिकारी के कार्यालय वेसम से हुई। इसके अलावा जिला कल्याण पदाधिकारी के घर से एसीबी की टीम ने दो लाख तिरासी हजार रुपये नकद भी बरामद किए हैं। तीसरी लहर से मुकाबले की तैयारी। राज्य सरकार कोरोना से निपटने को लेकर कई स्तर पर तैयारियां कर रही है। इसमें चिकित्सकों की नियुक्ति भी शामिल है। बता दें चिकित्सकों की नियुक्ति के लिए स्वास्थ्य विभाग से लेकर कार्मिक विभाग में फाइलें सर पर दौड़ी। एक माह के भीतर नियुक्ति पर स्वीकृति मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग ने कुल चार सौ पचपन पदों पर नियुक्ति के लिए झारखंड लोक सेवा आयोग को अनुशंसा भेज दी है। इन पदों पर नियुक्ति तीन अलग अलग प्रतियोगिता परीक्षाओं के आधार पर होगी। झारखंड में मदरसा एजुकेशन बोर्ड के गठन का दिया प्रस्ताव। अल्पसंख्यकों और किसानों की विभिन्न समस्याओं को लेकर मोमिन कॉन्फ्रेंस के प्रतिनिधिमंडल ने कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से मुलाकात की। उन्हें समाज के सामने आ रही परेशानियों से अवगत कराया। झारखंड में सच्चर कमेटी की सिफारिशों को लागू करने, मदरसा एजुकेशन बोर्ड का गठन करने, सभी सरकारी और अर्ध सरकारी कार्यालयों में उर्दू अनुवादकों की बहाली करने, ग्रामीण क्षेत्रों में शत प्रतिशत अनुदान पर कृषि यंत्र प्रदान करने, भूमिहीन किसानों का भी kcc बनाने, राज्य बुनकर विकास आयोग गठन करने सहित ग्यारह सूत्री मांग पत्र सौंपा गया। मंत्री बन्ना गुप्ता के बैठक में बारहवीं की छात्राओं पर पुलिस ने बरसाई लाठी। बारहवीं के रिजल्ट में कम नंबर देने और फेल करने से बड़े पैमाने पर छात्र छात्राओं में आक्रोश है। बता दें शुक्रवार को डीसी कार्यालय में जिस दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता बैठक कर रहे थे, छात्राएं पहुंच गई और हंगामा शुरू कर दिया। इस पर पुलिस ने छात्राओं पर लाठियां चार्ज कर दिया। कई छात्राएं पुलिस वालों से भिड़ गई। कार्यालय के अंदर से खदेड़ने के बाद भी छात्राएं बाहर जमी रही और नारेबाजी करती रही।
झारखंड में नियुक्ति नियमावली की घोषणा के साथ ही विरोध शुरू। झारखंड में नियुक्ति नियमावली की घोषणा के साथ विरोध और बहस की राजनीति शुरू हो गई है। बता दें, एक तरफ जहां मुख्य विपक्षी दल बीजेपी ने सरकार के नियुक्ति नियमावली के खिलाफ आंदोलन का आगाज करने की घोषणा की है, वहीं दूसरी तरफ हिंदी भाषा की अनदेखी और खतियान को आधार नहीं बनाने पर भी विरोध के स्वर उठने लगे हैं। बता दें, हेमंत सोरेन सरकार की नियुक्ति नियमावली ने फिर से एक बार झारखंड का राजनीतिक पारा बढ़ा दिया है। झारखंड से मैट्रिक पास करने वाले युवाओं को नौकरी में प्राथमिकता, बारह क्षेत्रीय भाषाओं में हिंदी का नहीं होना, नौकरी में खतियान को आधार नहीं मानना सहित कई और आपत्तियों के साथ सरकार की इस नियुक्ति नियमावली पर सवाल उठाए जा रहे हैं। झारखंड के मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने मगही और भोजपुरी भाषा को क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में शामिल करने की मांग मुख्यमंत्री से की है। बता दें, मंत्री ने सीएम को बताया कि बड़ी आबादी जो वर्षों से झारखंड में निवास कर रही है, ये यहाँ के मूल निवासी हैं, वह भी मगही, अंगिका एवं भोजपुरी भाषा का उपयोग करती है। ऐसे छात्र छात्राओं की बड़ी संख्या प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने से वंचित हो जाएगी, इसलिए इन भाषाओं को भी क्षेत्रीय भाषा में शामिल किया जाए। लातेहार में हाथियों के झुंड से एक ही परिवार के चार लोग घायल। झारखंड के लातेहार जिले के बालूमाथ थाना क्षेत्र के इंदुआ गांव में शुक्रवार को हाथियों के एक दल ने हमला बोल दिया। इस हमले में एक ही परिवार के चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। बता दें, प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए चारों को रिम्स रांची रेफर कर दिया गया है। खूंटी के सभी किसानों को kcc. डीसी शशि रंजन की अध्यक्षता में शुक्रवार को आयोजित बैठक में कृषि, मत्स्य और पशुपालन विभाग के कार्यों की समीक्षा की गई। डीसी ने पीएम किसान योजना की समीक्षा करते हुए कहा कि जिले के सभी निबंधित किसानों को kcc से आच्छादित करना सुनिश्चित करें। उन्होंने निर्देशित किया कि सात अगस्त को kcc सुधार दिवस के रूप में मनाएं और सभी योग्य आवेदकों के आवेदन का निष्पादन करें। निश्चित मानदेय पर शिक्षक नियुक्ति की मांग। झारखंड सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ ने विश्वविद्यालयों व कॉलेजों में अनुबंध शिक्षकों की नियुक्ति निश्चित मानदेय पर करने की मांग की है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर निरंजन महतो ने कहा कि पीएचडी उपाधि धारकों और नेट पास छात्रों के साथ भद्दा मजाक किया जा रहा है। इन लोगों की नियुक्ति घंटी आधारित नहीं बल्कि एक निश्चित मासिक मानदेय के साथ करना चाहिए। गुमला में आठवीं की छात्रा से गैंगरेप। झारखंड के गुमला के सिसई प्रखंड में आठवीं कक्षा की नाबालिग छात्रा के साथ हथियार के बल पर गैंगरेप किया गया। बता दें, इस मामले में पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक आरोपी अभी भी फरार है। पीड़िता शौच करने के लिए गई थी, इसी दौरान घटना को अंजाम दिया गया है।
अपराधियों पर नहीं, छात्र छात्राओं पर डंडे बरसा रही राज्य की पुलिस। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने धनबाद में प्लस टू के छात्र छात्राओं पर हुई लाठीचार्ज की कड़ी निंदा की है। यह सरकार बेरहम है। इस सरकार के पुलिस और प्रशासनिक पदाधिकारी निरंकुश हो चुके हैं। यह सरकार राज्य के युवाओं की आवाज़ लाठी डंडे बरसा कर दबाना चाहती है। इस सरकार के खिलाफ चाहे पारा शिक्षक बोले, सहायक पुलिसकर्मी बोले, संविदा कर्मी बोले या फिर किसान, सबकी आवाज़ लाठी डंडे से दबाई जा रही है। बिना लाइसेंस तंबाकू बेचने पर कार्रवाई। बिना लाइसेंस के तंबाकू बेचने वालों के खिलाफ रांची नगर निगम अब कार्रवाई करेगा, उनके खिलाफ जुर्माना किया जाएगा। बता दें, नगर निगम की टीम इसके लिए अभियान चलाएगी। शैक्षणिक संस्थानों के 100 मीटर के दायरे में तंबाकू उत्पाद बेचने वालों पर भी कार्रवाई की जाएगी। शुक्रवार को रांची नगर निगम की ओर से तंबाकू वेंडर लाइसेंस पर हुई कार्यशाला में निगम के उप नगर आयुक्त रजनीश कुमार ने ये बातें कही। धन्यवाद।